टीन मैंजेर यंक्रिख्टर श्रथ नहीं संतिश्युदा श्राइकृर इमिजियेटि पोर्थ टीम मैंजेर केंटेन इमिजिट पोर्थ गूद इनिंग अल। नमस्कार सेस्रीयकार आदाव महाराश्टर कैरम असेसेशन के यूट्यूब चैनल पर जुड़े हुए सभी कैरम प्रेमी और दर्शकों का मैं मंदार बल्डे तह जिल से स्वागत करता हूँ हालकि मेरे साथ इस मैच के लिए जुड़े हुए में इंग्लिश कोमेंटिटर वागले सर्थ है पिशर वागले सर्थ इस मैच को हम आपके सामने लाई में के आरे हैं आपको होता है कल से रतना गिरी कैरम लीड सीजन पाचवा सीजन जो कल से शुरुआत हुई है इस भासर दोनमें को विधिर के लिए तूर्त जिसमें फिर एक बार सलताने के लिए हमें बहुत है तुन बिलाकर 48 बहतरीन खिलाडियों पर्टिस्टर किया है मेर्ड खिलाडी जिलमें टीन खिलाडी जो वर्ल्ड चैंपिन रहे तेंट प्रशांत मुरे जो है विलाग वर्ल चैंपिन है दस इंटरनाशनल चैंपिन बीस नैशनल चैंपिन फिलेट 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 इस टूर्नामेंट को बहतरीन बनाने के लिए और इसको बहुत अच्छे तरीके का अंजाम देने के लिए जो में स्कांसर्स हमें प्राप होए हैं मुले है वो है LIC of India, Indian Oil Corporation Limited, ONGC, Infigo, Eye Care Hospital, Crystal Security, Canera Bank, Bank of India इतने पे हैं हमने रुखते हुए और नहीं ऐसे हस्कियों के नाम बताने चाहेंगे जो इवेंट प्लाणिंग और मैनेजर टीम है विबेक देसाही, राहूल बर्दे, मिटी निमे, मिलिन साप्ते और बंदाज दल्वे चलिए तो फिर एक बहतरीन मैच की शुरुवात यहाँ पे हम कर रहे हैं मैच खेला जा रहा है जुगल की शुर्दक्ता लाइबा करम मास्टर्स अगेंस प्रशांत मोरे विक्टोरियंस टीम के दोनों दिगज के लड़ों के बीच में यहाँ पे देखिए मैच की शुरुवात हो चुकी है टॉस को विन किया था प्रशांत ने और पहला ही ब्रेक उनों ने चुकिया वो सक्सेस्फूल लेकिन इसके पास इंजिकटिव सेकंड टैन जो था इसमें मिश करते हुए और पहला टैन पास होता हुआ जुगल किशर्दक्ता फ्रॉम लाइबा क्यारम मास्टर्स दोनों ही खिलाडी तरीन है अपने अपनी टेकनिक का इस्तमाल करते हुए दोनों की लाड़ी अपने खेल का प्रदर्शन करते हैं यहाँ पर देखें क्वीन और दोवर्वर्वाथी आसनी से प्रशांत मुरे ने अपने हिस्से कर दिया है और अब सिच्योशन को पॉजिशन को निहारती हुए क्लस्टर को उपन करने की गोशिश यहाँ पर टन पास होता हुआ जी चुगल की शोद दर्था के पास देखते किस तरीके से इस सिच्योशन को हैंडल करेंगे हाला कि बहुत बैतरीन तरीके से क्लांस खेला है और पॉकेट के कॉइन को पॉकेट करने में कामिया भी मिलती हुई थीरे थीरे अपनी पोजिशन को कि खेलने का प्रयास यहां पर ग्रीप का कंट्रोल देखिए दर्शुकां से मैं कहना चाहाँगा एक युवा खिलाडी है लेकिन बहुत ही अच्छी तरीके से खेल का प्रद्शन यहां पर देखिए एक स्टेंडिंग कट और पहुत ही बहुत ही इन तरीके से इसको एक्सक्यूट किया था थोड़ा सा बैल्लक हम कर सकते हैं कह सकते हैं कि मन चाही पोजिशन यहां पर प्राप्ट नहीं हुए अब देखना है इस दो ब्लैक कोईन को किस तरीके से खेलेंगे क्या बात है काबिले तारीफ पंच का प्रद्शन यहां पर जुगल कि शुर्द्वारा और निहार रहे हैं क्या यह रिटन में शॉर्ट है या टच्छ पे है नहीं लेकिन इसमें से कुछ भी नहीं हो पाया क प्रद्शन को उपन करने में कामिया भी नहीं मिलती हुई हाला कि राहत भरी सास लेते हुए प्रशांट डेफिनेटली कटकी प्रद्शन करते हैं अब यहां पर रास्ता खुला करने का प्रयास और एक समझज़दारी वाला टंड यहां पर दुट्टा हुँए से ब्लाक कोईन को नीचे लेके जाके अब यह तन बहुत इंप्रद्शन के लिए जाओं लेकिन नाकामिया भी मिलती हुई यहां पर प्रशान ने पहले ही प्रेक को अपने काबू में कर लिया है बहुत अच्छी कोशिश की थी जिवलकिशोर में सर वाग्या सर मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि और इस पर्टिकलर ब्रेक हमने देखा इसमें आप क्या कह सकते है या कुछ आपको क्या लगता है इस ब्रेक अल्मुस्ट ओल ओपन हुता है लेकिन कुछ ब्रेक ऐसे होता है थोड़ा टेंस में है शायद उनकी थोड़ी उनके अलावा वाकी के प्लेट में अदर्शन अची तरह से नहीं का आप अपकार है फिर भी इंत्रीपट कर योगे जोगे जोड़े सिद्रु पाइडर्स में कर लिया है और ब्रेक में कॉइन पॉकेट भी हो पाईए अब देखते है एक बॉम का प्रयास करेंगे या नहीं हाला कि उन्हें चांस नहीं था इस बॉम को हुआने के लिए इसलिए उन्होंने सीधा ही खेलना पसंद किया हाला कि पॉकेट नहीं कर पाए इस बार यहां पे देखिए ब्लाक कॉइन पॉकेट हुई थी ब्रेक में तो फाइदा उठाते वे प्रशान न करने में कामियाबी यह है खासियत प्रशान की हाला कि जब कुछ राह नजर ना आए तो अपोनेंट की राह को खराब कर दो और यही एक्शुल चैंपियन का गेम होता है बहुत ही इंपोर्टन मैच है दोनों टीम्स के लिए क्योंकि हम लीग टुर्णामिन खेल रहे हैं तो थोड़ी देर में हमारे पास स्कोर्शीट आ जाएगी कि कौन सी तीम इस पोजिशन पे खड़ी है किस मुकाम पे खड़ी है जरूर कि यहां पे अच्छी कोशिश थी गैप में खेलने की ठम को लेकिन कामिया भी नहीं मिलती हुई जुगल की शवर्दक्ता को कि दोनों की लाड़ियों का कंट्रोल अगर हम देखते तो बैटरीन है दोनों की लाड़ियों की क्रीप बहुती इजी है खेलने के लिए उन्हें ज्यादा कमफरडेबल फील करती है और ये श्ट्रोक बहुती उंदा केले है अलाकि इसमें पोजिशन बनाने की चाहती फिर भी देखते हैं हम इस तरीके से आगे इंकर जाएंगे कटका प्रयास था लिकिन नो टच श्राइकर पास हो गया आते वक्त लगा कोई बात नहीं प्रशान को अगर हम देखे तो फोड़ी सी डिफिकल्ट पोजिशन यहां पर नदर आती हुई लेकिन जब प्रशान खेलते हैं तो बहुत बार ऐसा लगता कि क्यारम बहुती ईजी गेम है जिस तरीके से वो कॉइन कटिंग करते हैं या कॉइन पॉकेटिंग करते हैं देखे मैंने थोड़ी देर पहले ही कहा था जब कोई रहा नजर ना आए तो डिफिकल्ट कर दो सामने वाली की कॉइन जिससे थोड़ी सी रहत मिलती है कि लाड़ी को यहां पर फिर एक बार स्टैंडिंग कट का प्रयाश और अगर यह कट के ज्वारा अगर कोईन पॉकेट हो जाती तो आगे कुछ गुंजाईश हो सकती थी यहां देखना है प्रशाण बहुत तीब बहतरीन तरीके से जबल ठड़ पॉकेट खेल लिया है और यहां फोड़ी से दुईधा मनस्तिती में फिर एक बार उसी प्रता से खेलने को दोशिश लेकिन अब की बार यहां पॉचान की कोईन प्रशाण की किकल प्रता प्रता से अब इस तरीके से उस पॉइन को डिफिकल्ट कर दिया जिससे वो दूसरी वाइट को इजी कर सकते थे अब एक ब्लैक कोईन को फॉपिट कर दिया शायद फीर एक बार अब्दुल लेमान मौमद यासीन और वाइसीजी केरेमिटर्स विल प्लागेंज ट्रफुल लंपोरे संजेक कोडविल कर उप सयादी स्ट्राइकल अनबर 10 अब्दुल लेमान मौमद यासीन शेख और करने का प्रयास यहां पर जुगल किश्वर द्वारा फिर एक बार वही कोशिश अब की बार सफलता प्रांप्त होती हुए लेकिन हम जिसे सफलता कह रहे हैं क्या वो प्रशान के लिए अपरचुनिटी हो सकती है शायद अब प्रेस का प्रयास करेंगे जिसकी वज़े से ब्लाइच उनके फ्रेम प्रेम चलिए अर्म शेंक्रा और थिए और अब्धिन वापव होगा इस्यादिट नबर 12 लेकिन तन खेलते हुए यहां पर देखिए अब शायद फिर एक बार प्रशांत देखते हैं किस तरीके का स्ट्रोग खेलेंगे यहां पर देखिए वाइट कॉइन को डिफिकल्ट करने का प्रयास्ता जरूर और अच्छी कासी डिफिकल्ट करने में काम्याभी मिलती हुए प्रशान को और फिर एक बार उसी तरीके से सेकेंड ब्रेक भी जुगन किशोर प्रत्ता के हाथ से चला गया है कंजिकेटिव सेकेंड ब्रेक पर अपनी मोहर लगाते हुए प्रशान यहां पर हमें दिख रहे हैं अगर उनका पोजिशन नहीं है तो दूसरे का बोशिशन खराब करके जैसी अपरजिनेटी स्पीस करना चाहता है जैसी उनको अपरजिनेटी मिली उनने उसका फाइदा उठाया और बोर्ड अपने नाम करना है तो यह अच्छे और बड़े प्लेयर की निशानी है कंटीनु प्लेयर यहां पर हम देखना चाहेंगे जरूर क्वीन की कोशिश बहुत ही अच्छी तरह किसे क्वीन को पॉपट करने में कामिया भी मिलती हुई करने में कामिया भी मिलती है मिलती है यहां पर देखिए प्रेस शॉंट लेकिन शायत कुछ अलग करना चाह रहे हैं इसलिए उन्होंने कि हाथ दिखाया अपनन को क्योंकि उनके माइड में कुछ अलग था यह स्लैम होने की चांसिस यहां पर दिख रहे हैं कि बंड़क स्टेट कॉइन मतलब कुछ कट कॉइन जो हमेशा तो खेलते हैं लेकिन ऐसे नहीं होता कोई भी खेल में कि हमेशा वही परफॉमंस या उसी तरीके से हम सारा परफॉमंस कर सके सही खेली का प्रदर्शन जुगल किश्वर द्वारा धीरे धीरे बढ़ते हुए अपनी पोजिशन को सावन करने की प्रयास में जुगल स्ट्रेट कोईन पर प्रभुत वह देखिए इस खिलाडी का लेकिन जहां पर तुड़ी सी कट पोजिशन खेलना है वहां पर तोड़ा समिझदरी वाला गेम जरूर केलना होगा अप्पायर स्काइट इस बोल यहां पर देखिए बहुत यह अच्छी तरीक से फिर एक बार तीसरे बोड़ पर लगाते हुए इस फ्रशांट में लेकि कोई चांस नहीं है अगर कुछ करना है तो एक्स्ट्राओडिनरी करना होगा अपोनन को जुगल किशोर करता है खेल बहतरीन है परफॉर्मंस अच्छा है लेकिन एक्स सब्सक्राइब करते हैं लेकिन प्रशांट इस फिर एक पूजिशन को संभाल के खेलना होगा और क्योंकि एक गल्टी अगर होती है आपसे तो फिर उसका जुर्मान आपको बड़ा देना पड़ेगा अला कि यहां पे तीन ब्रेक जहां पहले दो ब्रेक में अगर लास्ट अगर निहारते हैं हम अपनी आखों से ब्रेक को तो थोड़ी सी साउंड पोजिशन दिखाई देती हुई वाइट पॉइंज की अप्पायस काईटी भी बोल यहां पे जगा बना ली कमफरडेबल खेलने का प्रयास शॉट को बहुत अच्छी तरीके से खेल लिया है अब एक और कनेक्शन है ब्लैक एन वाइट का जिसको भी खेलने में कामिया भी मिलती हुई जो यहां से मुझे नजर आ रहा है शायद होने की संभावना दिख रही है क्योंकि बीच में एक ब्लैक एन वाइट का जो शुपेर अगर वो कामिया भी मिलती है उसको पॉकेट करने में तो फिर आगे देखते हैं अभी अभी पोजिशन हाथ में है चुगल की शुड़ के और देखिया इस जो मोस्ट इंपोर्डन कॉइन थी क्वीन उसे पॉकेट की नजदीक जाकर मिस कर दिया है उसका फाइदा प्रशांत किस तरीके से उठाएंगे प्रशांत को फिर एक बार अपनी पोजिशन को धीरे धीरे सांड पोजिशन में लाने का प्रयाश यहां पे प्रशांत द्वारा यहां मिस करते हुए एक प्रेस कोईन को और अब चूज करना है कि कौन से पॉकेट अभी माइनस कट का प्रयाश यहां पे दिखता हुआ जुगल द्वारा और अब की बार बैक्तरी माइनस कट का पंदर शुरा पे और विदाउट क्वीन छे पॉइंट का प्रयाश यहां पे दिखाई देते हैं कि बहुत ही बैतरी माइनस कट का प्रयाश और सक्सेस्पूल होते हुए छे पॉइंट विदाउट चार ब्रेक के पस्चा यहां पे स्कोर दरशाता हुआ स्कोर बोड़ पे अकाइंटी कॉप डिस्क मंदार साशा रिक योगे शाप्रिक यह नए जोड़े हुए दर्शकों का खालतीक स्वाकत फिर एक बार में बताना चाहूंगा तत्नागरी लीक टूर्णामेंट कैरम लीक टूर्णामेंट सीजन फाइव जिसे आरसील का सीजन फाइव है और बहतरीन मैच का प्रदर्शन यहाँ पर आपके लिए हम लेके आया है जो दुनों बहतरीन खिलाड़ी ब्रेक के बाद टन पास होता हुआ चुगल किश्वरदत्ता के पास किस लजातत से देखिए पॉकेटिंग का प्रदर्शन और सिर्फ पॉकेटिंग नहीं तो यहाँ पे हम देखते है पॉजिशन हैंडिंग भी उतनी ही इंपॉर्टन्ट है जो हमें दिखाई दे रही है कोशिश तो बहुत बढ़िया है चुगल की प्रशांद फिर एक बार पॉजिशन तो प्रशांद में रिड़ कर ही ली होगी जिस तरीके से वो बीच की क्लस्टर को खेलने का प्रयास यहाँ पॉकेट पे नजदिक जाते हुए पॉइंट रुप के ही है क्योंकि अगर यह पॉइंट पॉकेट होती तो जरूर वो कि क्वीन को खेले का दिनेश के दार एक्स्टर्स विलते आगेस एल सुर्य प्रकाश अब यहाँ जो पॉजिशन है इसको किस तरीके से एंडल करेंगे इस ज्यादा इंपॉर्ड नुबर वर्ट का प्रयास यहाँ पर और रहतरीन तरीके से खेला हुआ यह कनेक्शन भूक देखिए जाने वाली जितनी भी फ्री कॉइंस है उसको उस सारे कॉइंस को उन्होंने पॉकेट कर लिया अब थोड़ा सा पोजिशन को विगाड़ने की कोशिश करेंगे इसमें देखिए यह होता है बिक स्टोक जब हार स्टोक लगते है तो कंडिशन फेवर में चली गई है यहाँ पर जुगल की शवर के के गःल अब इस कोएं को कट खेलना होगा अगर इस कोइन को खेलने में कामियाब होते है लेकिन इसके साथ साथ उन्हों ने एक वाइट कोईन भी डिकल्ट करने कि कोशिश की है देखते है प्रशान फाद है बाते हैं यह favorites stroke है फ्रशान का यहां पर देखिए किस तरीके से हैंडल किया है इस सिच्वेशन को इसे कहते है प्रशान तर वट विल यूज ये कहना चाहता हूँ अगर आप प्रशान को अगर कोई चांस मौका देते हैं तो उनके पास हर प्रशान के लिए जवाब है और उनने ये साबित करके दिखाया यहाँ पे कि बहुत ही डिफिकल्ड कोई थी उसको रिलीज कैसे करना है यह जो नहें जो क्यार्म सीखना चाहते हैं उनने ऐसे मैचेस देखने चाहिए ताकि उनकी तरग क्यों क्यार्म देख है तो इससाब से अबिले तारीफ है नहीं लोगों पर इससे सीख लेनी चाहिए और तभी उनका गेम अच्छा होगा ऐसे मुझे लगता है थैंक्यू वेरी मच मंदार थैंक्स सर आपने सही कहा जो यंग्स्टर से जिन्होंने क्यार्म शुरुआ की है खेलनी के लिए उन् मुझे नहीं है कैरम में भी बहुत ज्यादा दिमांक लगाना पड़ता है अलाकि मैं तो समझता हूं कि जैसे चेस गेम में दिमांक यूज़ करना पड़ता है ब्रेन को यूज़ करना पड़ता है देखिए जुगल कि शोर दत्ता अच्छी पोजिशन खेलने के बावजु अपनी तलवार लेके खड़े हैं स्राइकर उनकी तलवार है और बहुत ही बैसरी इन तरीके से क्रिंग करते है कौईन को यहाँ पर जरूर ग्लांस का प्रएस होगा और इस तरीके से खेला है कि वाइट को पोजिशन को बिना ही लाते हुए वाइट को थोड़ा सा difficult position पर देखे आते हैं परशान दिले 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 देखते ही देखते चार black coin को pocket कर दिया यहाँ पर देखिए जो difficult दो coin थी उनको release कर दिया यहाँ पर थोड़ा control चाहिए ता जुगल किशोर के stroke में और perfect one shot two down यहाँ पर दिखता हुआ और फिर एक बार अच्छी कोशिश यहाँ पर फिनिश पोजिशन तक चाने की कोशिश जुगल किशोर दत्ता फ्रम लाइबा क्यारम मास्टर्स लेकिन सफलता नहीं मिलती भी यह देखिए प्रशान किस तरीके से खेल का प्रशान द्वारा हाला कि चाहते तो वह दो कोईन और फॉकेट कर सकते हैं लेकिन उन्होंने वैसे नहीं अब देखता हैं कि यहाँ पर जो करना चाहरे थे क्वीन को अपने पेस में लेके आने चाहरे थे प्रशान लेकिन नहीं लेकिन आए क्वीन को तो पॉकेट कर दिया है लेकिन कवर को पॉकेट करने के लिए देखना है क्या करेंगे चुगल स्टैंडिंग कट खेलने का प्रयास था लेकिन बहुती ज्यादा कट लगने के कारण पॉकेट छोड़ दिया है और मिस होते हुए आखरी पॉइंट ज्युगल की जो कवर के माध्यम में खेलना चाहरे थे यहां पर प्रशान थे फिर एक बार देखिए अब क्वीन और ब्लैक एक साथ खेलने की कोशिश लेकिन अब की बार हलके हाथों से खेला क्वीन को ब्लैक को पॉकेट करने की चाहती जिस वज़े से क्वीन डिफिकल्ट होगी है एंगल का प्रयास यहां पर जुगल की शुर्द बारा और पॉफेक्ट एंगल खेलते हुए क्वीन को पॉकेट करने में कामिया भी मिलती है और कवर को भी अच्छी तरीके से ले लिया पहतरीन खेल का प्रदर्शन यहां पर जुगल की शुर्द गत्ता द्वारा हम देखते हैं छे ब्रेक की समापती के बाद स्कोर बोर्ड पे स्कोर दर्शाटा हुआ हमें दिखाई देगा जुगल की शुर्द गत्ता विल बी ओन वेल पॉइंट्स प्रशांत मोरे विक्टोरियंस सोला पे बैठे हुए हैं पहले ही जाकर सब्सक्राइब करें जुगल की शुर्द में अमारे प्रसाद मोरे वर्ड चैम्पिन को सुचने पर मजबूर किया और जब उन्होंने घल्टी तो ने बोल सकते जब उन्हें पुजिशन बनने की कोशिश की पुजिशन नए बनी जिदर भी श्रोक करना था और पॉइंट लेना था उन्हें ने मार के देखा और मार के बोर्ड लिया है काभिले तारीफ है वह उन्होंने अप्डियुल रहा है तो बहुत अच्छा केल रहे हैं थैंक्यू सर और सज बात है कॉन्फिडेंस बढ़ता है जब प्रत्यूगीता में पार्टिसिपेशन होता है च्छे- कि लड्यों के साथ मैचेस होती है तो इन यंग्स्टर्स और यह बढ़िया है हमारे लिए कि इंडिया के लिए यह नए ने प्लेयर्स उभर रहे हैं यहां पर फिर एक बार प्रशान प्रिक कटन खेलते हुए और यहां ते देखिए सीजर भी इसे बहुत दगड़ा बॉम का इस्तमाल प्रशान द्वारा अब देखना है कि और एक बॉम उनके पास है लेकिन उसका इस्तमाल वह अभी करेंगे हाला कि उन्हें करना नहीं था लेकिन करना पड़ रहा है विकॉज उसकी वजह से ही उनको खेलने मिलेगा आगे जाके इस बॉम से उन्हें और एक कोईन को पॉकेट कर दिया है अब देखना है कि वो सोच रहे हैं शायद देखे अच्छी कोशिश थी लेकिन को रिलीज नहीं कर पाए क्विन को रिलीज करने की कुशिए अगर क्विन थोड़ी और रिलीज होती तो डेफिनेटली कवर की माध् करने में नाकामिया भी मिलती हुई प्रशान को अब इसका फाइदा उठाना होगा जुगल की शोर को देखने किस तरीके से मैक्जिमम पॉइंस को कट करते हुई ये बोड अगर वो अपने हिसे में लेते है तो अगले बोड में कुछ हो सकता है क्योंकि उनके पॉइंस भी कि अगर इस बोड को उन्हें जीत लिया तो 16 ओल हो सकते हैं देखना है किस तरीके से सिचेशन को हैंडल करेंगे जुगल और यहां पे स्टेट कोईन जहां पे पोजिशन बनाने की कोशिश कर रहे थे लेकिन नहीं बन पाई यह है प्रशान देखे किस तरीके से उन्होंने कि इस गेम को भी जीत लिया इस बोड को जीत लिया अलाकि 25 से उचर पॉइंट हो चुके है 26 पॉइंट हो चुके है इक भी नो का दस का बोरुगन ने लिया अगर यह पॉइंट 25 के नीचे होते सर तो जरूर और एक ब्रेक खेलना पड़ता लिकिन खतम हो गया है लीग जब तक आपका पूरा गेम खतमने होता तब तक खेलना इंपोर्टन है तो इस तरीके से मैं फिल एक बार दर्शकों से बताना चाहूंगा कि यह जो प्रतियोगिता आप देख रहे हो जो बैचरीन टूर्नामेंट आप देख रहे हो लाइव स्क्रीमिंग आप देख रहे ह और फिलाल यूटूब पे जुड़े होए वापिस ने जुड़े होए दर्शकों का मैं हर्दिक स्वागत करता हूं बताना जाओंगा इस प्रतियोगिता में खुल मिलाकर आठ टीमों ने पार्टिस्पेट किया है और 48 खिलाडी खिलाडियों ने यहाँ पर अपना खेल का प्रदर्शन दिया है आज इस प्रतियोगिते का सेकेंड है कल इसकी शुरुवात हुई थी और संडे को मतलब 17 जुलोई को यह टूर्णामेंट खतम होगी लेकिन हम चाहते है कि इस तरिके की टूर्णामेंट चलती रहे कि बहुत बेहतरीन खिलाडियों ने पार्टिसिपेट किया है क्या बुलते हैं इस आयोजन और नियोजन के बारे में आपका क्या कहना है एक्ष्ट्री के रिश्ट्री के यह करbus लिभार किस्टी प्राशन जैंब्स नात अपका एक प्राशन मोरे आज खरीं सेमय और ऍाने भिलने गारे जो बहुत ज्यादा एक्सिरेंस बहुत तगडी प्रैक्टिश यह है नटीजा यहां पे वल्ड चैंपियन को हम देख रहे हुए उनके अब मैं तो कहता हूं कि उनके पास ऐसे कुछ अधियारेश्टों के दर्म्यान जो वह बहुत कुछ जो मुमेंट में इसको निजिए नि लिकाल तर खेल कर वापिस अंदर रख देते हैं तो यहां पे सेकेंड सेट की शुरुवार होती हुए फ़र्स्ट ब्रेक जुगल की शुर्दत्ता जिसमें कोईन फॉकेट नहीं कर पाए हाला कि पहला सेट प्रशांत मुरे ने जीत लिया है सेकेंड सेट का पहला प्रेक यहां पे जुगल द्वारा दर्शकों से मेरी दर्खवास्त है कि इस नाज को एंड तक देखें कि इसका एंड कब होगा यह हम अभी नहीं बता सकते हैं अला कि दोड़ो खिलाडी बहुत बैतरिन खेल रहे हैं कहीं न कहीं संभाव नहीं हो सकती है अगर जुगल किशोर ने अपने उम्दा खेल का प्रगर्शन अगर कर दिया तो थर्ड़ सेट होने की भी संभाव नहीं हो सकती है अलाकि अभी यह कुछ बात करना गलत पता है कि बहुत बैतरी तरीकी से देखो क्वीन को पॉकेल कर लिया उन्हें है कि कोईन को पॉकेट करने में काम्या भी मिलती हुई यहां पर देखिए फिर एक बार स्टांडिंग कनेक्शन का प्रयास था जो बहुत ज्यादा डिफिकल था लेकिन अच्छी कोशिश पॉकेट के नजदीक जाकर थोड़ी से ट्विस्ट हो गई है उनकी वाइट पॉइंट यहां पर ब्लैक की पोजिशन अगर हम देखते हैं तो साथ ब्लैक पॉइंट बोर्ड पे है जिन को खीच लिया है बहुत ही तगड़े स्टोक के साथ प्रशान देखिए बहुत अच्छे तरीके से खेला है इस कोईन को अब आगे पोजिशन किस तरीके से अंडल करेंगे देखते हैं डबल टच का प्रयास यहां पर अभी भी प्रशान को अगर हम पोजिशन करते हैं तो मुझी जो दिखाई देता है दो कोईन पॉकिट होने के चांसे से इसमें से एक उन्हें ने कर दी दूसरी वह करेंगे नहीं शायद क्योंकि उसकी वजह से दो वाइट कोईन्स बहुत बुरी तरह फस्ट कही है अपोनेंट मतलब जूगल किशुर की यहां पर देखेंगे फ्रेम की कोईन के बारे में सोच रहे हैं शायद कि बहुत देर से उसे चुआ नहीं है जूगल किशुर नहीं कि इसी का डर था शायद उनके मन में कि अगर वो खेलते वक्त यहां पर देखिए यह है संसिबल मूव यहां पर डबल टच का प्रयास तो मुझे नहीं लग रहा लेकिन डबल टच हो गई है गलती से थर्ड पोकेट खेलने की कोशिश में थे जूगल किशुर कि इसी कोईन के बारे में मैं कह रहा था कि यह कौईन अगर वो खेलते तो दो वाइट कोईन जूगल कि शूर को रिलीज होती है लेकिन प्रशांत ने अगर इसको खेला है तो इसके पीछे उसका कुछी रिजन गरूर होगा हाला कि सीजर ग्रीप से थोड़ा सा डिफिकल्ट करने की कोशिश थी वाइट कोईन को लेके ना कामिया भी मिलती हुए प्रशांत हूं यहां पर देखिए वो अच्छी तरीके से खेलने की कोशिश जुगल की शोर गत्ता जारा लेकिन इस कोईन को पॉकेट के नजदीक उन्होंने मिश किया था उससे सेंटर पर लाके रखा है प्रशांत है अब यहां देखिए वापिस एक अलग कोशिश रहेगी जिससे वो ट्राइ कर रहे थे इस वाइट को भी थोड़ा सा डिफिलेट कर सके लेकिन बहुती पहला ब्रेक है लेकिन बहुत समझदार इसे खेल रहे हैं दोनों खिलाडियों यहां पर देखिए कनेक्शन या कुछ अलग करने का प्रयास जुगल दोरा लेकिन जो भी उन्होंने खेला उसके वज़े से प्रशांत की तीनों की तीनों ब्लैक थोड है नहीं तो इन्होंने प्रेस बैक खेलते हुए अपनी कोईन को पॉकेट कर दिया और ताभीले तारिफ तालियों की घूंज में हम सुन रहे है कि इस फिनिश को अप्रिशियेट दिया है लोगोंने क्या पहतरीं कड़बैक खेला है और इसमें किसीने सोचा भी नहीं रहे कि लोगोंने में क्या हुए अपन द Esseक है即ि सरकां governor और प्युचेट ठीज को और शिय। प्रेसंटे नाने फिन प्रेस्यों- doit झानी क्या और ऊप्रेस्टानित क्या मेंड्सिक्षा अपने प्रेस्टत अर्य॥ लेवडें किन। अिदैने प्रेस्षब और रुख और प्रेस एक्सेल क्या सो यहां में हालत तो मुदण दोद भ trembling, को ब्रॉछी होजेए है उति अझ आपको सुरू। क्यज्जिया उसके बमाण। और यहां आप पिन दो wow में जादा जहांकरी ज़रूर होगी यहां पर हम एक बार फिर मैश की तरफ निते हुए देखे ब्रेक के बाद टन पहांसों को गवा जुगल किशोर ने क्वीन और कवर को पॉकिट करने में कामियाभी सफल की है और यहां पर फिर एक बार क्योंकि पहले ही ब्रेक पे मोहर ल अफना ही संबल कर अक्यूरेट खेलना होगा जिसकी कोशिश वो जरूर कर रहे हैं यहां पर देखिए बहुत अच्छी तरीके से उस शॉर्ट को मेंटेन रखने की कोशिश में थे इसको अभी वो खेलने के प्रयास में है बहुत बहतर इन तरीके से फिल एक बार अगर इस शॉर्ट को पॉकेट कर सकते हैं तो शायद ब्रेक का अंजा मनग हो सकता है अनकि यहीं पे कही ना कही हमें उनका बैड लक दिखाई देता है क्योंकि ठिंकिंग इस राइड वर एक्जिक्यूशन में थोड़ी सी कमी नजर आती हुई या फिर अभी उनका साथ नहीं देते हुए है देखिए अनेक्सपेक्टेट टन मिला है प्रशान से इसका फाइदा ज़रूर उठाना गलतियां होती है सबी सी होती है लेकिन बहुत बगलती जो होती है वही चैंपएन कहलाजा है हम अभी गलती से प्रशांद के नहीं तो फेल बड़ हम ऐसा भी नहीं कर सकते क्योंकि आदिमी जो भी खिलाडी होता है वो मैक्सिमम जीत हासिल करता है अपोनेंट की गलतियों तो जब कोई गलत खेलता है तब यह हर एक गेम में मैच होता हूं कि यह हर एक गेम में ऐसा होता है तो साथ पॉइंट दो ब्रेक के बाद जुगलकिशर ददता और प्रशान मुरेवन फाइव पॉइंट्स क्या बुल जब सकता है मैंने आपको कहा था बंदार जी कि अगर जुगलकिशोर प्रशान से एक पॉइंट ज्यादा पॉकेट कर रहे एक टन खुद के हाथ में रखते हैं तो प्रशान भी पिशर ले सकता है यह बोड में सीजुआ उनने इसे मारने की कोशिश करते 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 इतनी अच्छा पोजि इसे ही गेम उसको खेलते रहना चाहिए और वह अभी यंग्स्टर है दोनों यंग्स्टर है उनके बहुत बड़ा फीचर है यास डेफिनेटली सर फिर एक बार कंजीकेटिवली यह ब्रेक भी फेल होता हुआ जुगलकिशोर द्वारा हम देख रहे हैं कोई भी क्यारम प्लियर के लिए उसका ब्रेक यह सबसे बड़ा टूल होता है अगर ब्रेक हम अच्छी तरीके से पॉकेट करते हैं प्रेक में कॉइन तो फिर आगे खेलने के लिए टन मिनता है यहां पे देखे कुछ अलग करने की पूशिश आला कि टच पर खेल लिया औ अगर बॉम को रखा है क्या इस बॉम को उप्योब करेंगे अभी करेंगे या उसे अगर अभी नहीं यूज किया तो प्रशान डेफिनिटली उसको डिस लोटेट कर देंगे अच्छी कोशिश थोड़ा सा क्लस्टर उपन करने का प्रयास यहां बे और इस पोजिशन को बहुत बैटर इन तरीके से धड़ पोकेट खेल लिया है आते वक्त स्ट्राइकर अगर कहीं टच होता है तो कुछ पोजिशन बनती इस प्रयास में थे क्नेक्षन की कोशिश बहुत अच्छी तरीके से कनेक्षन भी केला है यहां ट्वीन को उपन कर दिया और अच्छी तरीके से क्वीन को कि खेल लिया है जुगल ने कवर की माध्यम में स्ट्रेट कॉफिट कॉइन भी कर ली है एक स्ट्रेट कनेक्शन अब यहां पर सिच्वेशन किस तरीके से एंडल करते हैं तर इस वेरी वेरी इंपोर्टन और इनके माइंड में कुछ शॉट होगा ज़रूर जो उनोंने ट्राइ किया लेकिन कॉइन पॉकिट नहीं हो पाई अला कि पॉजिशन को मेंटेंज रखा है बीच वाले क्लस्टर को बनाए हुए रखा है क्यूंकि उनको पता है कि अकर प्रशान्थ को ख्लस्टर उपन करके देंगे तो नव नहीं आप 90 कोईन रख दो प्रशान्थ भूका होता है कोईन पॉकेटिंग करने का यह सभी को पता है तो यहां पर देखते हैं कि इस तरीके से खेल का प्रदर्शन होगा हाला कि स्टैंडिंग कट खेल कर पॉजिशन को उपन कर दिया है प्रशान्थ क्या बात है इस प्रशान्थ कर दिया जो प्रेस खेल सकते थे जुगल की शौर उसको से प्रेट कर दिया तंट्रोल दिखे इसके लड़ी का बहुत अची तरीके से खेला हुआ इस तो बहुत प्रदर्शन के यहां पर प्रशान्थ होगा यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा वीवर्स को पांचवे राउन के पश्चाड अगर हम बाकी टीमों का स्कोर देखते हैं पॉइंट द्वारा तो लाइबा क्यारम मास्टर्स जिसमें जुगल किशोर दर्ता अभी खेल रहे हैं वह तीम लीड कर रही है चार पॉइंट हो चुके है उनके और उनको टाय में चल रही है, उनके बराबरी में चल रही है और एक टीम है तो कैरम लवर्स वह भी चार पॉइंट पेौर पॉइंट पे इसके बाद second position पे जो है वो है सत्य सोधक strikers ये team तीन पॉइंट पे चल रही है तीशरे position पे जो team है वो है बाकी की teams जो दो पॉइंट पे और youngsters team ने अपना खाता खोल लिया है एक पॉइंट से तो यह है फिलाल की position teams wise मैंने बताने की कोशिश की यहाँ पर प्रशान का break हम इसको नजर अंदाज नहीं कर सकते इस ब्रेक को इसलिए मैं वापिस एक बार रूप कर रहा हूं बहुत या अच्छी position अब तक खेलते हुए लेकिन यहाँ पर कुछ वैसे नजर नहीं आता हुआ हाला कि कोशिश अचीती प्रशान की जो coin left hand pocket पे थी उसको pocket करने की प्रयास प्रशान द्वारा हाला कि अब जुगल किशोर को बहुत ही साउधानी से और बहुत ही निहार के खेलना होगा क्योंकि यहाँ पर देखिए प्रशान queen की प्रयास में है थोड़ा सा deflection हो गया और pocket के नजदीक जाके queen रुख गई है इसका फाइदा उठाना होगा जुगल को अगर अब इस पोजिशन पर अगर उन्हेंने फाइदा नहीं उठाया तो फिर बहुत बड़ा नुकसान उन्हें चेलना पड़ेगा हाला कि queen को प्रफिट कर दिया है होगा देखते कि इस तरीके से खेलेंगे और मैंने कहा था कि वो प्रेस कोईन है जो डिफिकल्टी उसको पोकेट करने में कामिया भी मिलती हुई बहतरीन तरीके से queen की cover को अंजाम देते हुए हमें नजर आते है जुगल की शोड़ रगता मैंने कहा था कुछ extraordinary खेलना होग प्रशान के अगेंस तभी जाके कुछ हो सकता है हाला कि यहां पे फिर एक बार कोशिश तो की थी लेकिन कामिया भी नहीं मिलती हुई प्रशान की एक कोईन पॉकिट होगी और अब इसका जुर्माना मुझे तो लगता है कि बरना होगा क्योंकि जो मैं देख रहा हूं उस पास टोक नहीं लगने के वज़े से अच्छी कोशिश जुगल द्वारा लेकिन मंचाई पोजिशन नहीं हो पा रही यहां पे देखें डिस्लोकेट करने का प्रयास है श्टॉट को और बहुत अच्छी तरीके से कंट्रोल के साथ इसे डिस्लोकेट कर दिया है जुगल ने अब यह सिचुशन इंपोर्टन्ट है यहां पे क्या कनेक्शन का प्रयास होगा बहुत बहतर इन तरीके से फिर भी डिफिकल्टीज तो ही है और यह अच्छी कोशिश थी लेकिन वो शॉट इतना अक्यूरेट नहीं था इस लेक्विन उनकी ब्लैक कोईन पॉकेट नहीं हो पाई अब देखना है प्रशान इन डोनो डिफिकल्ट कोईन को किस तरीके से अन्जाम देंगे खुक का प्रयास यहां पे बहुत बैतनी तरीके से चुगल बहुत ही अच्छी तरीके से कंट्रोल के साथ यहां पे प्रशान ने किस तरीके से अपने कोईन को ही गलांस करते हुए और डबल टच के माध्यम से इस बोर्ड को जीत लिया है बहुत अलग-अलग टक्नीक यूज करते हैं प्रशान और अपने पोजिशन को साथ बनाकर इजी फिनिश के ओर चले जाते हैं हम देख सकते हैं आनकि बहुत मैतरील कोशिश थी जुगल किशोर की अच्छी पोजिशन पे क्वीन कवर खेला था दो पोईंट से लीड मिल ती वी प्रशान्थ मोरे और चार पूर्ड के प्रशाद स्कोर बोड पे रशाता हुआ पिलाल इस मैच के रूप करते हैं चार बूर के बाद नाइन वर्सेस सेवन यहाँ पर फिर एक बार जुगल की शोर द्वारा फेल ब्रेक तुछ अलग करने की कोशिश लेकिन कामी अभी नहीं मिलटी भी जुगल को प्रशान सोच रहे हैं निहार रहे हैं इस पोजिशन को कि इस तरीके से अंडल करें और यह मैंने बहुत बार देखा है कोईन को पॉकिट कर दिया सन्मान जनक जो उन्हें लग रहे थी कि उनको बहुत तकलीव देगी क्या बात है करारा स्ट्रोक यहां पर दिखाई देता हुआ प्रशान द्वारा प्रशान यहां पर जिस पॉकिट को जिस कॉइन को पॉकिट करना चाह रहे थे वहां तक में इस ट्राइकर लेके गए और रिटर्न रिवर्स में उसको रिबॉन के वाद्ध्यम से पॉकिट करने मिखाने अभी बिल्टी प्रशान द्वारा यहां पर देखिए आप लोग करने का प्रशान द्वारा लेकिन आप नहीं हो पाए आप अच्छी कोशिश जूगल की शोर जो एक कट पोजिशन खेलते हुए अपनी वाइट को देखिए प्रशान द्वारा वाइट कोईन जो है उनको डिफिकल करने की बहुत अच्छी कोशिश अगर बोड की सिच्वेशन पोजिशन हम देख सकते हैं तो अभी इस बोड के बारे में कहना बहुत उचित नहीं होगा क्योंकि दोनों खिलाड़े हों के लिए डिफिकल्ट पोजिशन यहाँ पर नजर आती हुए यहाँ पर देखिए अपने ही कोईन को डबल खेलते हुए रिवर्स में श्राइकर लेकर आकर पोजिशन ओपन करने की पोशिश हलके आते से खेलने का प्रयास क्योंकि उसके बाद हम सबको पता है कि शायद प्रशान वीन के पोजिशन खेलते हैं यहां पर थोड़ा सा अलग खेलने की कोशिश जुगल द्वारा और प्रशान को क्वीन सामने ही लाके दे दी है उनों में क्वीन को पॉकेट कर दिया स्ट्रेट कोईन है कवर की कवर को भी पॉकेट करने में कामयाभी मिलती हुई अब पांच कोईन्स बोर्ड पर दिखती है देखते किस तरीके से प्रशान दिसको यूज करते हैं अब पर एक बार अब बहुत ही अच्छी कोशिश और कोशिश में कामयाभी मिलती हुई प्रशान है यहां पर देखिए टप और कट कप्राया जरूर होगा लेकिन कट की जगा पर होने में डबल रिफर किया है और कामयाभी मिलती हुई प्रशान है तो और यह अच्छी कोशिश अगर कामयाभी होते तो एक अच्छा फिनिश हमें देखने मिलता यहां पर देखना है थोड़ा सा मिश्च करते हुए जुकल अब इस कोईन को किस तरी कैसे खेलते हैं क्रोश डबल खेलने की कोशिश प्रशान्त द्वारा लेकिन मन चाहां इंगल नहीं मिल रहता हूंगे फिर भी उन्होंने कोशिश की पॉकेट के नजदिक आकर रख दिया है अच्छी कोशिश और हलाकि बहुत नजदिक आकर मिस्स होती हुई वाइट कॉइन फिल इकवार प्रसांद इंगले में अफिन मोहत लगा लिए तर तर तुछ आप कहना चाहोंगे इस फिलाडी के बारे में इन दोनों फिलाड़ियों के बारे में कुछ आपकी राएं तो बहतरिन खेली रहा है लेकिन इस तरह से मैं यह सेट देख रहा हूँ काफी इंप्रुमेंट काफी काफी तारीफ अपनी और से पूरी कोशिश कर रहे हैं हाला कि उनका इंटरनाशनल लेवल का अनुप मुझे पता नहीं है लेकिन फिर भी बहुत अच्छी फाइट दे रह और अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं लेकिन प्रशांद प्रशांद है जैसे कि मैंने कहा तो कुछ भी हो सकता है एकाद लाग फेवर जबरेव उस तरह का कुछ हो गया तो उसक्ता है मैं जो नोटीस कर रहा हूं इस पर्टिकुलर इस शेट में तो लगातार प्रेक फेल ह रहें दुगल किशोर के और मैंने कहा था कि कोई भी क्यारम खिलाड़ी है उनका प्रमास्तर होता है देखिए प्रशान जो प्रेक करते हैं इसके बाद वो मैंग्सीमम पोजिशन को खतम कर देते हैं और देखिए कोशिश थी उनकी एडवेंटेज पे पॉकेट करने की लेकिन काम्या भी नहीं मिलती हुई बहुत अच्छी यहां पे कोशिश थी जुगल द्वारा पांच बोड के पस्चार स्कोर बोड पे स्कोर दर्शा होता हुआ प्रशान्त मुरे औफ विक्टोरियंस ऑन 14 प उनकी और जबा सेवन पॉइंट्स देखिए किस तरीके से क्वीन को उपन कर दिया यह टिकनीक प्रशांद के पास है औहो कि फीन को तो पॉकेट कर मोड दिया लेकिन कि अज़़ूबी सी जल्ग बाची यह पे दिखाईने ने में क्यूंकि जो पॉस वो लेते है वो पॉस कि यहां पर दिखाई जी कि इनको अरी सेंटर रख दिया है वापिस रेफरींग यहां पर दुर्भग के वश जो करना चाह रहे है चुगल कि शोर वो मन चहां हो नहीं रहा है रिबॉन्ड की कोशिश है लेकिन सिंगल रिबॉन्ड नहीं यहां पर भी कुछ पोजिशन डिफिकल्ड करने की कोशिश प्रशान दुआ है बहुत अच्छी तरीक से कंट्रोल के साथ जुगल धिरे धिरे आगे बढ़ रहे है नाइस कंट्रोल इस कंट्रोल को जब अब देखते हैं यहां पर देखिए शायद क्लान्स की पोजिशन खेलने का प्रयास ज़रूर होगा देखे किस तरीके से खेल दिया है और अडवन्टेज लेते हुए खेलने की कोशिश यहां पर खलके हाथों से पोजिशन और क्लस्टर को उपन कर लिया प्रशान होता है अगर रीड करते हैं हम प्रशान की गेम को तो यह दिखाई देता है कि जब उन्हें कोई चांस नहीं होता पोकेटिंग का तब पोजिशन को साउंड करने की कोशिश करते हैं और एक बार उनको लगता है कि चलो यह पोजिशन अपने हम लब उनके खुद के लिए अगर इजी है तब वो और कोई चीज का के चीज के बार में सोचते भी नहीं देखे यह यह यहां पर हम देख सकते हैं क्वीन को भी डिफिकल्ट कर दी आपने वाइट कॉइन को भी पोकेट करने की कोशिश की हाला कि कॉइन पोकेट नहीं हु अब यहां पर समझदारी होला गेम क्योंकि नहीं तो फिर एडवेंटिज ले सकते थे प्रशान और देखिए फिर एक बार कोशिश तो बहुत तबड़ी की थी कि हुख खेलते वक्त अपनी क्वीन को वही जिकर सके अब देखना है किस तरीके से अब इम्पोर्टन्ट टर्न है अब कर देखिए महाराष्ट्र कैरम असेशन चाहां पर रतनागरी कैरम लीग की तूर्नामेंट है और यहां पर एक पहतरीन मुकाबला आपके सामने हम पेश कर रहे हैं यूट्यूब के मात्याम से अब आश्ट्र कैरम असोशेशन की यूट्यूब चैनल पर फिर एक बार रुख करते हैं बहुत बैतरीन तरीके से क्वीन को और ब्लैक को डिफिकल्ट करने में कामियाबी मिल्टी भी जुगल की शरुको यहां पर क्वीन खेलने का प्रयास था प्रशान द्वारा लेकिन बहुत अच्छी तरीके से ब्लैक को भी कोईन पॉकेट कर दिया है वेरी गुड बहतरीन कट का प्रदर्शा और इस तरीके से चार काइंट से इस पोड को जीत लिया है और सर क्या लगता है आपको 11 by 14 आफ्टर 6 ब्रेक 11 जुगल की शरु प्रशान द्वार 14 आपकी राए क्या बूलती आप मेरा राए यह है कि अभी पैनल्टीमेट मतब दो ब्रेक जुगल की शरुकर के पास होंगे क्योंकि यह छटा ब्रेक है थाटा और आट हुआ वह वरी वाइटल है और अकरिपन नज्जिक में नहीं दो ब्रेक है तो एक ब्रेक इनको एक ब्रेक उनको मिलेगा तीन पॉइंट का डिफरेंस है यह ब्रेक सब्कुद डिसाइड करेगा कि इसमें जुगल की शरुक कितने अच्छे खिलकर कितनी लीड ले सकते हैं ताकि लास्ट बोड में वो उनको जरा मनो अध्या की दबाव डाले प्रसान दोरे पार तो यह ब्रेक सबसे इंपार्ट ह अच्छे अच्छे ब्रेक पर्यंगर यह ब्रेक साले जरासिस को ईसमें की बिफरे इस मैच में उनकी सफलत हम नहीं ही जुगल की शरुकर को उन्हें सफलता लेनी ओन जोर, और ऑब की बाः निकर ब्रेक को पानजाम दिया है कॉइन पॉकिट करने के पस्चा सेकेंड टन खेलके हुए जुगल की शौर ने सीजर ग्रिप से पंच के माध्यम से लाइन के उपर वाली जो कॉइन है उसको पॉकिट कर दिया है बहुत इंपॉर्टन ब्रेक है यहाँ पे दोनों खिलाडियों के लिए ब्रेक हो चुकी है जुगल द्वारा अब देखना है इस तरीके से खेलेंगे यहाँ पे थोड़ी शी पोजिशन क्वीन के लिए ओपन करने का प्रयास क्वीन खेलने की कोशिश जरूर होगी क्वीन को पॉकेट कर दिया है गवर सामने है गवर को भी पॉकेट करने में काम्या भी मिलती हुई लेकिन यहाँ भी लेखना है किस तरीके से अंडल करेंगे सिच्वेशन को जुगल की शुक्र कि वह क्या बहतरीन कोशिश थी पॉकेट तक जाकर वाइट कोईन वापस बाहरा गई है कि यहाँ पर प्रशान की खेल का प्रदर्शन हमें देखने को मिलता हुआ अब ढ़ा सिच्वेशन को चेक कर रहे हैं पोधिशन को देख रहे हैं परशानते शंकर में गोड़िविवर आपकेट है हुअ अ मास और दज जुपर कि अखिर धाल लिया है उदाने कि अब यहां पर बहुत इंपोर्टन ड़न है प्रशांद के लिए कट बैक केलने का प्रयास या फिर और कुछ नहीं लास्ट कोईन बची हुई है और कॉन्फिदेंस के साथ पॉकेट करने में कामियागी मिलती हुई जूगल की जब को अगर यह 6 पॉइंट हम स्कॉर बोड पे देखते हैं तो स्कॉर बोड पे 7 ब्रेक के पश्चाद स्कॉर दर्शाता हुआ नजर आएगा जब रेफरी इसको करेक्ट तो 17 मैं 14 मजब लास्ट ब्रेक है तो 14 17 होगा प्रशांत मुरे और विक्तोरियंस ऑन 14 पॉइंट्स जुगल किशोर दत्ता 17 पॉइंट्स सेकेंड सेट आखिरी ब्रेक ब्रेक करने जा रहे है प्रशांत मुरे और बहुत इंपोर्टन ब्रेक होगा दोनों खिलाड़ों के क्योंकि इस ब्रेक पे सब कुछ दिसाइड होगा इस सेवेंटीन मैच का रिजल्ट है प्ले बहुत ही अच्छा ब्रेक प्रशांत द्वारा अल्मूस्ट साथ वाइट कॉइन सरकल के बाहर दिख रही है हमें क्वीन को खेल दिया है पॉकेट कर दिया है कवर को भी बहुत अच्छी तरीके से पॉकेट करने में काम्याभी मिलती हुई बहुत अच्छी तरीके से आगे चलते हुए प्रशांत कि यहां पर देखिए पेल्वीशन को बनाया हुआ था हुदो ने चौट क्रियेटी भी किया था क्रूशल टन है जुगल किश्वर के लिए यहां पर ज़रूर अगर सेफटन खेलना है तो फिनिश करना होगा जुगल किश्वर को क्वीन पॉकेट कर ली है अपने नाम प्रशांत ने कर देखते हैं अब किस तरी कि से अंडल करते हैं सिच्वेशन को कि यहां पर कोशिश की उनकी कट करकर कनेक्शन पॉकेट करने की कोशिश दोने में से कुछ भी अगर पॉकेट होता तो आगे खेलने के लिए उन्हें चांस मिलता लेकिन अब देखते हैं प्रशान कि थोड़ी देर सोचने के बाद जहां पर प्रशांद में सिलेक्ट किया जो उपर की कॉइन थी इसको सिंगल पॉकेट करने का प्रयास था अब ही भी कुछ कहना उचीद नहीं होगा प्रडिक्शन करना उचीद नहीं होगा यहां पर जो करना चाह रहे थे वह तो नहीं हो पाया जुगल की शोरकेश साथ है क्याप में से खेलने का प्रयास स्टाइकर निकल गया है कॉइन पॉकिट बोच चुकी है दो कॉइन बचे हुए स्ट्रेट और इस तरीके से प्रशान में दूनों सेट को अपने काबू में कर लिया है वैकरिन खेल का प्रदर्शन तूकि उनको पता था कि तीन का लीड है नेकिन ये लीड में कवर कर सकता हूँ अपना खुद का ब्रेक है ब्रेक पे कवर कर लिया तो बहुत अच्छी तरीके से इस मैश को बहुत ईजी तरीके से जीत लिया है दोनों खिलाडियों के लिए हम हर दिक्ट